बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में एक सिक्वल पार्ट है फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स का chapter number three equation Karachi board exercise 3.3 solve कर रहे हैं। पेज नंबर लिखा हुआ है 52 और क्वेश्चन नंबर वन का आज लास्ट पार्ट सॉल्व करेंगे, फोर्थ पार्ट। क्वेश्चन नंबर वन में कह रहा है find all the cube roots of, fourth part में 729। अब सोल्यूशन करते हैं इसका। तो सोल्यूशन की हेडिंग डालने के बाद मैंने क्या किया, लेट एक्स एक वेरिएबल सपोज किया है, जैसे हम करते हैं let x be the cube root of 729। 729 का इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं पहले। तो x is equal to bracket के अंदर लिखेंगे 729, इसकी पावर वन अपॉन थ्री लगाएंगे। इसके दो तरीके कार हैं कि taking cube on both side कर दीजिए, ये वन अपॉन थ्री खत्म हो जाएगा। दूसरा मेथड सबसे आसान मैंने आपको बताया था कि वन अपॉन थ्री पावर को शिफ्ट कर दें दूसरी तरफ तो ये क्यूब बन जाएगा। तो हम ये काम कर लेते हैं, x cube is equal to seven twenty nine. इस प्लस सेवेंटी नाइन ट्वेंटी नाइन को हम इधर शिफ्ट करेंगे, माइनस का बन जाएगा, x cube minus seven twenty nine is equal to zero. इसको ए क्यूब में कन्वर्ट करें, x cube minus seven twenty nine, nine का क्यूब होता है, क्या होता है, नाइन का क्यूब, तो नाइन का क्यूब करूंगा मैं इज इक्वल टू जीरो। यहां पे फॉर्मूले से ब्रेक करूंगा, फॉर्मूला क्या इस्तेमाल कर रहा हूं यहां पे देखिएगा, मेंशन कर रहा हूं मैं, आप भी एग्जाम में मेंशन कीजिएगा। A cube minus b cube is equal to a minus b, a square plus का a b plus b square. ये आपने यहाँ पे फॉर्मूला मेंशन कर दिया। ए बराबर एक्स के हो गया, बी बराबर नाइन के हो गया, इसको फॉर्मूला से ब्रेक कीजिए तो यहाँ पे देखिएगा एक्स माइनस नाइन हो गया, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर बीच में प्लस, अब दोनों को मल्टीप्लाई करें, एक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करें, नाइन एक्स हो गया, प्लस नाइन का स्क्वायर करेंगे एटी वन हो गया, is equal to zero. Either करके एक्स की वैल्यूज को फाइंड आउट करेंगे, आइदर कीजिए, x minus nine is equal to zero, x की वैल्यू प्लस नाइन आ गई। ये फैक्टर भी जीरो के बराबर है, तो देखिएगा एक्स स्क्वायर प्लस का nine of x plus eighty one is equal to zero. ये बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे, यहाँ पे मिडिल टर्म ब्रेक नहीं होगी। अब एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ए होता है, यहाँ पे वन हो गया, a is equal to one हो गया, और एक्स का कोएफिशिएंट बी होता है, तो यहाँ पे देखिएगा b is equal to nine हो गया और सी कांस्टेंट टर्म एटी वन हो जाएगा। अब इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला के अंदर पुट करूंगा वैल्यूज को और सिंप्लीफाई करूंगा। यहां तक इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और आगे चलते हैं हम। इसके बाद हम यहाँ पे एक काम करते हैं, using quadratic formula, short form में क्यू एफ लिखूंगा से x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two of a. अब ये वैल्यूज को पुट करूंगा और सिंप्लीफाई करता हूं तो देखिएगा x is equal to minus b nine के बराबर है plus minus under root nine का स्क्वायर यानी कि बी का square minus four a c one into eighty one divided by twice of a one के बराबर हो जाएगा। X is equal to minus nine plus minus nine का स्क्वायर एटी वन माइनस। अब हमें एटी वन को फोर से मल्टीप्लाई करना है, हम कैलकुलेटर यूज़ करते हैं तो eighty one multiply by four three twenty four हो जाएगा, three twenty four divided by two one ज़ा टू हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में x is equal to minus nine plus minus under root minus three twenty four में से माइनस कर रहा हूँ एटी वन तो माइनस टू फोर्टी थ्री हो जाएगा divided by two. Square root के अंदर अगर माइनस साइन आता है तो उसको बाहर आयोटा बना देते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में देखिएगा x is equal to minus nine plus minus iota under root two forty three divided by two one ज़ा टू। टू फोर्टी थ्री के फैक्टर्स बनाएंगे तो देखते हैं क्या बनते हैं। Eighty one multiply by three two forty three, तो x is equal to minus nine plus minus iota two forty three के फैक्टर बनाए मैंने, एटी वन मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा डिवाइडेड बाय टू वन ज़ा टू हो जाएगा। एटी वन का फैक्टर मैंने परफेक्ट स्क्वायर रूट निकालेंगे तो नाइन बन जाएगा बाहर। <clears throat> Now x is equal to minus nine plus minus nine iota under root three ऐसे ही रहा डिवाइड बाय टू। अब आपने कॉमन जो निकालना है वो नाइन निकालना है। Taking common nine. तो x is equal to nine minus one plus minus iota root three divided by two हो जाएगा। इसके मज़ीद फैक्टर्स बनाएंगे हम प्लस और माइनस में, तो देखिएगा x is equal to nine times of minus one plus iota root three divide by two हो जाएगा और x is equal to nine times of minus one minus iota root three divided by two हो जाएगा। अब देखेंगे आप तो ये minus one plus iota root three upon two किसके बराबर होता है, ओमेगा के बराबर होता है। तो हम क्या कहेंगे, x is equal to nine times of omega बन गया ये। अच्छा, minus one minus iota root three upon two जो होता है वो ओमेगा स्क्वायर होता है, तो इसका मतलब है अब ये बन गया x is equal to nine times of omega square. अब आपने इसका फाइनल रिजल्ट लिखना है, तो देखते हैं फाइनल रिजल्ट किस चीज़ से लिखते हैं। यहां पर ये रिमूव कर रहा हूं मैं, तो मैं अब लिखूंगा दी क्यूब रूट्स ऑफ 729 आर। पहली वैल्यू आई थी 9, एक्स की वैल्यू 9, दूसरी आई है 9 ओमेगा और तीसरी आई है 9 ओमेगा स्क्वायर, और यही हमारा फाइनल आंसर कहलाएगा। इसको नोट डाउन कर लीजिए स्टूडेंट्स, और इसके साथ ही स्टूडेंट्स हम अपना आज का वीडियो LECTURE यहीं पर एंड करते हैं। मजीद नए सवालात के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कीजिएगा, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।